हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. अभी बहुत मुश्किलों के साथ बच्चों को सुला उला के ये वीडियो बना रही हूँ। सारे कुछ स्टफ्स मैंने क्लियर कर दिए, बट फिर भी वीडियोस बनाना मेरी बहुत बड़ी प्रायोरिटी है और मैं जनरली ये बातें आपके साथ शेयर नहीं करती हूँ, बट मैंने सोचा कि जैसे मुझे ये लगता है, ये उम्मीद भी है कि आप लोग अपनी बात मुझसे शेयर करिएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप लोग भी तो मेरे लिए दोस्त हैं, इसलिए मैं अपनी बात भी आप लोग तक पहुंचाना चाहती हूँ। तो इसलिए मैं आपको ये बोलूँगी कि एक ट्विन मॉम के लिए वीडियोस बनाना, चैनल को हैंडल करना, घर को हैंडल करना बहुत मुश्किल है। तो प्लीज़ मेरे एफर्ट को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है, वीडियोज़ आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ रेगुलरली देखिए। तो अभी स्टिक करती हूँ अपने पॉइंट पे जो मैं आज बताना चाहती हूँ। आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि क्या मैंने लिखा है। जी हाँ, अभी लेकिन इसके अलावा भी कुछ दो सब टॉपिक है उसके ऊपर डिस्कशन कर लूँ कि आपको pregnancy में बेसिकली तीन चीज़ें नहीं देखनी होती हैं। अब तीन चीज़ें में कौन-कौन सी आती है, पहले तो आपने पता चल गया कि आपको क्या है, लेकिन पहली और इम्पॉर्टेंट चीज़, हॉरर फिल्म्स आप कभी मत देखिए अगर आप pregnant हैं तो। अब इसके में पूछोगे कि अरे यार ये तो एंटरटेनमेंट की चीज़ें हैं, एंटरटेनमेंट तो देख ही सकते हैं, एज एंटरटेनमेंट हम लोग बच्चे थोड़ी ना है कि नहीं देख सकते हैं। लेकिन देखिए गर्भावस्था में क्या होता है ना कि आपके जितने भी सोचने का जो तरीका होता है, आप किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, सोच रहे हैं, स्ट्रेस ले रहे हैं, उसका डायरेक्टली कनेक्शन आपके बेबी के डेवलपमेंट पे होता है और बेबी के डेवलपमेंट यानी कि उसके ब्रेन डेवलपमेंट पे भी होता है। तो आप उसको किस तरह का इनपुट देना चाहती हैं वो डिसाइड आपको करना है। हॉरर फिल्म्स एक तरह का एंटरटेनमेंट ही होगा क्योंकि लोग डरने के लिए नहीं देखते हैं, एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं। लेकिन ये हॉरर फिल्म्स का कहीं ना कहीं दूर तक असर होता है। देखिए एक तो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है थ्रू आउट द pregnancy. रात में अगर आपको बाथरूम जाना हुआ, आपको ऐसा लगेगा किसी की शेडो है, किसी की कुछ है, आप उस समय आप घबरा जाओगे, कहीं ना कहीं स्ट्रेस आपकी हो जाएगी। चाहे आप कितनी भी उस फिल्म को आपने एंटरटेनमेंट से क्यों नहीं देखी है, लेकिन फिर भी आपको स्ट्रेस हो जाएगा। तो इसलिए प्लीज़ अभी से अवॉइड कर दीजिए कि हॉरर फिल्म्स को नो, बिल्कुल नहीं देखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आपको किसी भी चीज़ की जैसे एक्सीडेंट्स वगैरह की न्यूज़ आती है या फिर ऐसी न्यूज़ आती है जैसे क्राइम पेट्रोल्स वगैरह होते हैं जिसमें मर्डर्स मिस्ट्री दिखाते हैं, तो ये सारी चीज़ों को आपको अवॉइड करना चाहिए। या फिर आपके जो करीबी लोग हैं उनको ये अवॉइड करना चाहिए कि अगर आप pregnant हैं तो आपके सामने किसी की डेथ के बारे में या फिर किसी की किसी के साथ कुछ बुरा हो गया उसके बारे में वो प्लीज़ मत कहें। देखिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है कोई चीज़ों को थोड़ा सा छुपाना, लेकिन आपको इस दौरान करना चाहिए क्योंकि pregnancy में अगेन मैंने बोला कि आप जैसा सोच रहे हैं, जो चीज़ें कर रहे हैं, उसका रिप्लिका ही आपको अपने बेबी में दिखाई देगा। तो आपकी सोच ही वहाँ ट्रांसफ़र होती है। कहा जाता है ना कि डाइट वगैरह भी मैटर करता है, लेकिन डाइट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं कि आपके विचार। इसलिए पहले के जो लोग होते हैं, बड़े लोग, वो लोग हमें क्यों बोलते हैं कि रामायण पढ़ना चाहिए, सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए, वो इसलिए बोलते हैं कि जितनी ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी हमारे अंदर होगी डेफिनेटली वो बच्चे के अंदर भी वही चीज़ें ट्रांसफ़र होगी। तो इसलिए अगर आप निगेटिव थिंकिंग के भी इंसान हैं, जो आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें बहुत ख़राब सी लगती हैं या फिर किसी स्ट्रेस से गुजर रहे हैं, डिप्रेशन से गुजर रहे हैं, तो पहले मेरी सलाह तो यही है कि आप डिप्रेशन से हैप्पीली बाहर आ जाइए। जब आपको लगेगा कि एवरीथिंग इज़ नॉर्मल और आप बच्चे के बारे में सोच सकते हैं, तो ही आप बच्चे को कंसीव करने के बारे में सोचिए या फिर pregnancy प्लान करने के बारे में सोचिए। उसके पहले बिल्कुल नो, बिकॉज आप जो भी सोच रहे हैं उसका डायरेक्टली असर आपके बेबी तक होता है फॉर श्योर। और last but not the least, मैंने जो आपको थंबनेल बताया, पॉर्न मूवीज़ से दूर रहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप पॉर्न मूवीज़ देख रहे हैं, कहीं ना कहीं थोड़ा ही मे बी फाइव मिनट्स की ड्यूरेशन पे ही क्यों ना देख रहे हो, उसका डायरेक्टली कनेक्शन आपके बच्चे के अंदर जाता है। आप जिस तरह की चीज़ें देख रहे हैं, जैसा इनपुट अगर आप अपने बच्चे में दीजिएगा, वही आउटपुट आपको अपने बच्चे में जन्म के बाद से दिखाई देगा। तो आपको डिसाइड करना है कि आप क्या चीज़ें उसके अंदर एज अ इनपुट भरना चाहते हैं और क्या चीज़ें आपको एज अ आउटपुट चाहिए। और रही बात, जैसे कि बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी हाई रिस्क pregnancy होती है, उनको डॉक्टर की तरफ से ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता है। आप समझ रहे हैं मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। उसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाए हैं, तो उसको अब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी या तो लिंक बटन आप आई बटन पे आप देख देख लीजिएगा, उसको मैं वहाँ पर डाल दूंगी, तो आप ज़रूर चेकआउट करिएगा। डिटेल में आपको वहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। तो बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ कपल को हाई रिस्क pregnancy है या फिर उन्हें ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता है, उन्हें ये सारे एक्ट्स करना अलाउड नहीं होता है। बट फॉर श्योर अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी पर्सनल लाइफ थोड़ी सी हैम्पर हो रही है, आप थोड़ा सा एंटरटेनमेंट के लिए देख ले रहे हैं, तो प्लीज़ मत करिए। इसका कहीं ना कहीं मैंने अगेन आपको बोला इसका असर होता है। अगर आप हेल्दी रिलेशनशिप चाहती हैं तो उसके लिए बहुत सारे मेथड्स हैं, आप बातें कर सकती हैं। किसी चीज़ को देखना ये ज़्यादा बुरा होता है, तो आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रही हूँ। तो इसलिए आपकी अगर डॉक्टर अलाउ करती है तो बहुत अच्छी बात है। मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया कि अपने डॉक्टर से आप कुछ भी मत छुपाइए। अगर उनकी तरफ से हाँ है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ना है तो स्ट्रिक्टली नो है। क्योंकि देखिए ये जो कंप्लीट जो नौ महीने का टाइम होता है, ये अगर देखा जाए तो बहुत छोटा टाइम है, अगर सोचा जाए तो बहुत लंबा टाइम है। तो आपको कुछ पाने के लिए, जैसे होती है ना कि कोई अच्छी चीज़ पाने के लिए हमें कुछ सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं। और ट्रस्ट मी दोस्तों, ये सेक्रीफाइसेस ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा लंबे ड्यूरेशन तक सेक्रीफाइस करना है, इससे आपका रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आएगी, बिल्कुल ऐसा मत सोचिएगा। क्योंकि पत्नी आपकी है, पति आपके हैं, वो फिर से आपके पास आ जाएंगे। बस ये जो समय है वो बहुत अच्छे से निकल जाए, आपकी डिलीवरी अच्छे से हो जाए, फिर उसके बाद आप अपनी नॉर्मल लाइफ में जा सकते हैं। हाँ, ये बात है कि आपको कुछ समय देना पड़ेगा। तो अगेन मैंने बोला कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो इसलिए इसको पॉजिटिवली लीजिए। और जब चीज़ों को आप पॉजिटिवली लेने लगेगा तो देखिएगा आपके अंदर एक अलग सी एनर्जी आएगी और वो एनर्जी आपके बच्चे में ट्रांसफ़र होगी। और ट्रस्ट मी दोस्तों, अगर आप जितना अच्छा सोचिएगा, जितना पॉजिटिव सोचिएगा, वो आपके बच्चे में दिखेगा लिटरली। तो इसलिए ये मेरे वीडियो बनाने का कंप्लीट मकसद यही था कि अगर आप इस तरह की चीज़ें देख रहे हैं तो जस्ट स्टॉप it now.
और अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, अगर चैनल पसंद आ रहा है, चाहते हैं मुझे सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, तो बेशक कर लीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मैं मना क्यों करूँगी। लेकिन हाँ, वीडियोस आप रेगुलरली देखिए और आपके जो भी विचार हैं मुझे कमेंट ज़रूर करिए। और देखिए, शेयर करिए मत करिए, सब्सक्राइब करिए मत करिए, बट कमेंट ज़रूर करिए। आपकी जो भावनाएं हैं कम से कम मुझ तक तो पहुँचे कि आप सोचते क्या हैं, आपके विचार क्या हैं, वो कुछ भी हो आपके फीडबैक आप ज़रूर दीजिएगा। और एक इम्पॉर्टेंट सूचना, प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लीजिए और खबरी ऐप भी डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ मैं अपनी ऑडियो वर्जन देती हूँ जो कि मैं यूट्यूब पे नहीं बताती हूँ, वो अलग इन्फॉर्मेशन देती हूँ जो काफ़ी आपको इंटरटेनिंग भी लगेंगे और इन्फॉर्मेटिव भी लगेंगे। तो होप आपको ये कंप्लीट वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और दिल से मैंने वीडियो बनाई तो मुझे पता है कि मेरे ऑडियंस को दिल से बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.